दोस्तों ये देखें अब अब मटर दोस्तों हमारी लगभग हो चुकी है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Kamal Gola Doiwala यूट्यूब चैनल पर। मैं हाजिर हूं आपके लिए फिर आज एक नई रेसिपी लेकर। आज हम बनाने वाले हैं भंडारा स्टाइल aalumatarkisabji। तो चलें चलते हैं किचन की तरफ। दोस्तों भंडारा आलू बनाने के लिए हमने कढ़ाई ले ली है और उसको हमने गैस पे रख दिया है। जैसी कढ़ाई हमारी गर्म होती है तो इसके अंदर हम 50 एम एल दोस्तों सरसों का तेल हम डालेंगे। 50 एम एल सरसों का तेल दोस्तों मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। तेल हमारा दोस्तों गर्म हो गया है तो इसके अंदर हम अब डालेंगे एक चम्मच दोस्तों जीरा, एक चम्मच दोस्तों साबुत धनिया, दो से तीन तेजपत्ता, एक दोस्तों हम इसके अंदर बड़ी इलायची डालेंगे और साथ में इसके अंदर हम दो लौंग डालेंगे दोस्तों, और एक हम हरी इलायची डाल रहे हैं और चार से पाँच दोस्तों मैंने इसके अंदर काली मिर्चों का भी इस्तेमाल किया है। बहुत अच्छी तरह मसाला हमारा भुन गया है तो इसके अंदर हमने एक चुटकी हींग डाल दी है। हींग डाल के आप इसको अच्छी तरह भूनिए। दो मीडियम साइज़ के टमाटर दोस्तों मैंने बिल्कुल बारीक इनको चॉप किया हुआ है, बिल्कुल बारीक, और वो हमने इसके अंदर डाल दिए हैं। एक चम्मच दोस्तों आप नमक इसके अंदर डालिए और मसाले को बहुत अच्छी तरह भूनिए। भूनते रहें दोस्तों, सारा काम मीडियम फ्लेम पर हो रहा है। एक चम्मच कस्तूरी मेथी क्रश करके दोस्तों डालनी है हमने बहुत अच्छी तरीके से। अब ये हमारा भुन जाएगा सारा मसाला तो इसके अंदर हम डालेंगे अदरक का पेस्ट। दोस्तों मैं लहसुन का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, आजकल हम सावन के व्रत चल रहे हैं, आप चाहें तो अदरक लहसुन दोनों का पेस्ट डाल सकते हैं। बहुत अच्छी तरीके से दोस्तों हमारा देखिए मसाला भुन रहा है तो मैं इसके अंदर एक चम्मच दोस्तों हल्दी की डाल रहा हूँ। हल्दी के बाद आप इसके अंदर डालिएगा हाफ टी स्पून, हाफ से भी थोड़ा दोस्तों कम रखना, लाल मिर्चें हमारे यहाँ बहुत तेज़ लाल मिर्च है, बहुत ही तेज़, तो मैंने हाफ टी स्पून लाल मिर्च डाल दी है और हाफ टी स्पून ही रंगीन मिर्चें दोस्तों मैं डाल रहा हूँ। मसाले को दोस्तों चलाते रहें ताकि हमारा मांस मसाला लग ना जाए। इसी इसी समय इसमें दोस्तों करीब थोड़ा सा पानी, 40 से 50 एम एल आप इसके अंदर पानी गिरिए और मसालों को बिल्कुल सिम गैस पर दोस्तों हमें भूनते रहना है। रेगुलर दोस्तों हमें भूनते रहना है। बहुत यूनिक सब्जी है, भंडारा आलू आज बन रहे हैं, भंडारा भंडारे की तरह हम आज सब्जी को तैयार कर रहे हैं दोस्तों। मसाले हमारे बहुत अच्छे तरीके से भुन गए हैं दोस्तों, तो इसी समय हम इसके अंदर मटर डाल देंगे। 200 ग्राम दोस्तों ये मटर है, ये ताज़ी मटर है दोस्तों। हम आधा किलो मटर लाए थे, उसमें से करीब 200 ग्राम मैंने गिरी निकाली है, वो मैंने इसके अंदर डाल दी है। आप बहुत अच्छी तरीके से दोस्तों इनको चलाते रहें, भूनते रहें। सब्जी की जितनी हम भुनाई करेंगे सब्जी के अंदर उतना ही ज़्यादा टेस्ट दोस्तों आता है। बहुत अच्छी तरीके से दोस्तों ये सब्जी आज रेडी हो रही है। इसी समय दोस्तों आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, क्योंकि मटर दोस्तों हमारी कच्ची है, मैंने बॉयल नहीं करी है। तो अब इसको हम पाँच से छः मिनट तक बिल्कुल सिम गैस पर ढककर हम इसको पकाएंगे। दोस्तों पाँच से छः मिनट हमें हो गए हैं, तो अब आप ये देखें मटर हमारी काफ़ी हद तक तैयार हो चुकी हैं। अब इसी समय हम पाँच से छः आलू दोस्तों जो मैंने लिए थे उनको मैंने बॉयल कर लिया था दोस्तों, बहुत कम सीटी लगा के मैंने बॉयल किया था, वो हमने डाल दिए हैं और बहुत अच्छी तरीके से आप इसमें मिलाइए इनको।
और सारा मसाला, मटर, जो भी हमारी मसाले इसके अंदर थे वो सब आलूओं में अच्छी तरह लग जाने चाहिए। बिल्कुल सिम गैस पे दोस्तों ये हम काम कर रहे हैं। जितनी ज़्यादा सब्ज़ी की भुनाई होगी उतना सब्ज़ी दोस्तों बहुत अच्छी बनती है। अब सब्ज़ी की दोस्तों हमारी बहुत अच्छी भुनाई हो रही है यहाँ पे, बहुत ही अच्छी। तो मैं इसमें डाल रहा हूँ दोस्तों डेढ़ गिलास पानी। आप चाहें जितना भी डाल सकते हैं, जिसको जितनी ज़्यादा ग्रेवी की ज़रूरत हो वो डाल सकता है, क्योंकि हम ग्रेवी बहुत कम इस्तेमाल करते हैं और ये भंडारा आलू बन रहे हैं भंडारे की तरह। तो दोस्तों हम इसको थोड़ा सूखा ही रखेंगे। अभी आपको मैं इसको बाद में जब तैयार हो जाएगा तो सर्व करके भी दिखाऊंगा। तो देखें दोस्तों, अब हमारे को सब्जी बनाते हुए लगभग 10 से 12 मिनट का समय हो गया है। तो अब हम इसको ढक देंगे दोस्तों। और ढकने के बाद दोस्तों बिल्कुल सिम गैस पर, बिल्कुल लो आप गैस कर दीजिए और 12 मिनट तक दोस्तों आपने इसको सब्जी को पकने देना है। 10 से 12 मिनट में आपकी सब्जी दोस्तों रेडी हो जाएगी। भंडारा, भंडारे आलू मटर, भंडारे जैसे आलू मटर आज हम बना रहे हैं, भंडारों में आपने देखा होगा, बहुत ही यूनिक। और दोस्तों सब्जी हमारी इस समय रेडी हो चुकी है। तो अभी कुछ मसाले इसमें शेष रह गए, तो एक चम्मच दोस्तों गरम मसाला। ये दोस्तों गरम मसाला घर का पिसा हुआ है, इसके अंदर सारे तरीके के मसाले हम डाल के पीसते हैं, तो ये बहुत फास्ट होता है, इसलिए हमने बहुत कम घेरते हैं इसको बहुत अच्छे तरीके से। और साथ में इसमें तीन हरी मिर्च हमने बीच में से काट ली थी, ऑप्शनल है दोस्तों, आपकी इच्छा हो तो आप डालिए, इसे सब्जी के अंदर और टेस्ट आ जाता है दोस्तों। इसको भूनते रहें दोस्तों, सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। तो इसी समय दोस्तों हम इसके अंदर अब हरा धनिया, हरा धनिया हर सब्जी की जान होती है दोस्तों, उसे ज़रूर डालना चाहिए। और अब देखें आप, हरा धनिया डाल के सब्जी को चला दीजिए और बिल्कुल आप देखें सब्जी हमारी इस समय बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों चलें अब सब्जी को हमें आपको सर्व करके दिखाता हूँ दोस्तों। ये देखें दोस्तों सर्व सब्जी हमारी हो रही है। इसी तरीके से आप इस रेसिपी को ट्राई करें, बनाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलो दोस्तों। आपका प्यार हमारे हौसला बढ़ाता है। जय लक्ष्मण सिद्ध बाबा की।